रैंट्स के आप स्टेची ऑफ यूनिल्टी खडीना चाहते हैं जी हां बिल्कुल सही सुना आपने एस्टेची ऑफिर यूनिल्टी जो कि हमारे देश की एकताव सम्रभृत्ता का प्रदी आप Statue of Unility जो कि गुजरात में सूरत नर्मदान अधी केतर के किनारे बना हुआ है जो कि हमारे देश को लह पुरुष जानी शिरी बल्लब भाई प्रतिल को समर्तित है पर यह Statue of Unility ओलेक्स पर अवलेबल है मातर 30,000 करोल लुपार में जी हाँ, हाल फिलाल एक ऐसी खटना सामने आई है कि गुजरात के एक विक्ति ने ओलेक्स पर Statue of Unility को बेचने के लिए सेल के लिए डाल दिया तो ओलेक्स एक ऐसा platform है जहां से हम सभी लोग नए या पुरने समान खरीदते वाँ बेचते हैं आपने भी बहुत सारी शॉपिंग करी होगी ओलेक्स से पर Statue of Unility को खरीदने का मौगा पहली बार मिलेगा आपको उस वेक्ती ने ये तरक देते हुए ओलेक्स पर ये पोस्ट गया कि जो COVID-19 से हमारे Friend Line Workers जहनी कि डॉक्टर्स नर्सेज और बाकी जो सेवा कर्मी है जो सफाई कर्मी है जो समस्या से लड़ नहीं और उसको बहुत ही मजबूत तरीके से सामने से फेस कर रहे हैं उनके लिए जो आधरबूत सुविधाएं वो भी नहीं जुटा पा रहे ही सरकार उनके लिए मास्क नहीं है उनके लिए बाकी सुविधाएं नहीं है सनिटाइजर नहीं सनिटाइजेशन नहीं कर पा रहे हैं वो लोग और वो भी इस समस्या के चपेट में आते जा रहे है तो इस बात को वेंग में करते हुए इस वेक्ति ने ओलेक्स पर डाला इस पोस्ट को की 30,000 करोल परे में आपको स्टेची ओफ यूनिटी मिलेगी पुलिस के संग्यान में ये बात तब आई जब इस थानी अख़बार ने इस पोस्ट को अपने अख़बार में जगा दी और वो अख़बार सर्कुलेट होकर पुलिस के पास पहुँचा तुरंट एक्षन में आई पुलिस ने उस व्यक्ति के खिलाफ आई टी की धारा का प्रभा करते हुए उस व्यक्ति के खिलाफ कई सारी रिपोर्ट दर्जकरी जैसे की इंडियन पीनल एक्ट कोड के सेक्शन 505 जो की पब्लिश सर्कुलेट्स एं रियूमर्स यानि की 169 जो की फॉजरी कि धारा है कि के तहत उसके उपर रिपोर्ट लिखी है और उस पर ततकाल कारवाही करने आश्वाशन दिया गया है कि भी अवा पर ध्यानी देना कोई अवा फ़लानी नहीं है उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे